आएए अब एक्सराइस 5.2 में क्वेशन नंबर 20 की सॉल करते हैं और ये क्वेशन कुछ इस तरह से है कि राम कली सेव रूपीज 5 इन फॉर्स वीक अफ एयर और देन इंप्रीस हर वीकली सेविंग्स बाइ रूपीज 1.75 इस एंथ वीक हर वीकली सेविंग्स बीकम रूपीज 20.75 यानी इस रूपए पर 70 पैसे देन फाइंड वैल्य आसान क्वेशन है आए इस क्वेशन को सॉल करते हैं सबसे पहले जो एपी है वो देखते है किस तरह से है is savings in first week equals to rupees 5, savings in second week equals to rupees 5 plus rupees 1.75 because Ramakali increased her income by rupees 1.75 so it is equals to 6.75 same as savings in third week equals to 6.75 plus 1.75 जब इसको add करेंगे तो यह होगा 8.50 तो हमारी जो एपी है वो कुछ इस तरह से होगी 5, 6.75, 8.50 और जो इस एपी की last term है वो है 20.75 और इस एपी में हमें कितनी terms है वो calculate करके बतानी है बहुत आसान है इस एपी की first term है 5, common difference obviously 1.75 है और जो last term है वो है 20.75 और अब हम general term का use करके n की value easily calculate कर सकते हैं general term होती है a plus n minus 1 into d equals to dn a n है 20.75, a की value है 5, n calculate करना है d की value है 1.75 जब इसको calculate करेंगे तो यहोगा n minus 1 into 1.75 equals to 5 यहां से subject करेंगे तो होगा 15.75 और n की value होगी n minus 1 equals होगा 15.75 over 1.75 तो यह value होगी 9, n minus 1 equals to 9 तो n की value होगी 10 so the weekly savings will reach rupees 20.75 in 10th week so this is the solution of the question thank you